डियर स्टूडेंट्स, क्या रीजन है कि engineeringmaths बच्चा अच्छा क्यों नहीं कर पाते हैं? तो मेरे एक्सपीरियंस से दो चीज़ें मुझे रियलाइज हुई। तो ये जो रीज़न है, दो रीज़न मुझे बताना है। एक रीज़न है पेपर पैटर्न। जनरली सारे कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, भले ऑटोनोमस यूनिवर्सिटी होने दो या puneuniversity होने दो या अदर यूनिवर्सिटीज़ होने दो, जनरली दो पार्ट में एग्जाम आता है। एक अंदाजा 30 मार्क्स का होता है एंड सेकंड जो आता है दैट इज 70 मार्क्स। जनरली कुछ कॉलेज में ये कम ज़्यादा हो सकता है। ये जो 30 मार्क्स है जनरली कॉलेज वाले पेपर निकालते हैं या चेकिंग कॉलेज में होता ही है। तो यहाँ पर जो चेकिंग का जो सिस्टम है उसकी वजह से ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट में सारे स्टूडेंट्स ऑलमोस्ट पास हो जाते हैं और ये इतना बच्चों को कॉन्फिडेंस आ जाता है उसकी वजह से, ताकि सेम पार्ट से पढ़ने का कोशिश 70 मार्क्स के एग्जाम के लिए करते हैं और वही गलती कर देते हैं, वह पूरा खेल खत्म हो जाता है। क्योंकि यहाँ पर जिस टाइप से चेकिंग होता है इस टाइप का चेकिंग यहाँ पर होता नहीं। जिस टाइप का पेपर सिंपल निकलता है कम यूनिट्स पर, कम टॉपिक्स पर, ये बड़े ज़्यादा यूनिट्स है और वो जो पेपर आता है जनरल लेवल ऑफ डिफिकल्टी ज़्यादा होता है। इसलिए 90% बच्चों को यहाँ पर तकलीफ होता है, नहीं कर पाते। उसके मेन रीजन यही है। एक रीजन तो ये है कि वो लोग का बेसिक क्लियर होता नहीं, बच्चों का, बच्चों का बेसिक्स नहीं होते, बेसिक नहीं होते तो एग्जाम में क्वेश्चन लिख नहीं पाते। दूसरा आता है कंसेप्ट। यहां पर बड़े-बड़े क्वेश्चन होते हैं और कंसेप्ट नहीं बच्चों के, तो बच्चों को एग्जाम में याद नहीं आते प्रोसेस, एग्जाम्पल ही समझता नहीं, लिखने बैठते उनको मजा नहीं आता, पढ़ने में मजा नहीं आता। और एक चीज मुझे लगता है बच्चों का एग्जाम्पल सॉल्व करने का लॉजिक नहीं डेवलप होता, क्योंकि वो लोग इतना प्रैक्टिस करते ही नहीं, तो उनको वो सम्स करने का लॉजिक ही आता नहीं और बच्चे एग्जाम में नहीं कर पाते। और सबसे लास्ट वाला मेन है अप्रोच।
अप्रोच मतलब ये जो अप्रोच से पेपर के लिए पढ़ के जाना चाहिए, पेपर में ज़्यादा मार्क्स लाना है, ये सारा अप्रोच बच्चों का होता ही नहीं। जस्ट विदाउट काम करके लास्ट मोमेंट पर पढ़ते, शॉर्ट शॉर्टकट करके लास्ट दो क्वेश्चन पेपर देख लेते, तीन क्वेश्चन पेपर देख लेते, ऊपर ऊपर टॉपिक पढ़ के जाते, ये पार्ट अप्रोच ही होता है कि उनको अच्छा लिखना ही नहीं होता पेपर। ये सारे चीज़ें मिस करने की वजह से बच्चे लोग गड़बड़ कर देते हैं। और एक्चुअल में ये चीज़ें अगर प्रॉपर हो जाता है तो बच्चों का पढ़ने का बेसिक अगर क्लियर होगा, कंसेप्ट अगर बच्चे के अच्छे होते हैं, सॉल्व करने का लॉजिक अच्छा होगा, बड़े-बड़े सम्स, और उसका अगर अप्रोच अच्छा होगा तो जनरली दुनिया में जो इंजीनियर्स की ज़रूरत है वो ऐसे इंजीनियर बनेगा, उनका सोच ही बदल जाता है अगर बच्चे ये मेहनत करके अगर अच्छा पेपर देता है तो, ताकि उसको प्रॉब्लम सॉल्व करने का स्किल डेवलप हो जाएगा अगर उसने मेहनत किया होगा तो। आजकल बड़े-बड़े कंपनीज में अच्छे अच्छे इंजीनियर काम कर रहे हैं, बड़े बड़े बिजनेस माने सबका माइंड सेट क्यों होता है ताकि उनका ब्रेन का कैपेसिटी क्यों बढ़ता है, ताकि ये सारी चीज़ें उनका एजुकेशन लाइफ में अच्छा था, इसलिए वो लोग हर जगह पर आगे रहते हैं। दूसरा जो रीजन लगता है मुझे बच्चों का कि वो लोगों ने ट्रेनर बहुत एक्सपीरियंस नहीं मिलते कॉलेजेस में। ज़्यादातर कॉलेजेस में ज़्यादातर ट्रेनर, मैं सब कॉलेज की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सारे ट्रेनर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, दस परसेंट ट्रेनर्स अच्छे होते हैं, नाइन्टी तर ज़्यादातर ट्रेनर्स का प्रॉब्लम क्या होता है, उनका एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं होता और उनको जस्ट दो एक दो सम लेके जाते हैं, टॉपिक खत्म कर देते हैं। बहुत से लोग तो पेज पर लिख के आते हैं पूरे सम्स और समझाते हैं, छापते हैं, बच्चों को लॉजिक ही नहीं दे पाते। इसलिए बच्चों को वो लॉजिक से सिखाया नहीं जाता ताकि पूरा चैप्टर का आइडियाज क्या है, और इस वजह से बच्चा को वो पार्ट जस्टिस नहीं दे पाते। दूसरी बात ये भी समझ सकता हूं कुछ ट्रेनर्स के लिए, ताकि उनको सिलेबस टाइम पे ख़त्म करने का प्रेशर होता है मैनेजमेंट से, इसकी वजह से वो भले शुरुआत में एक दो यूनिट अच्छा शुरू करते हैं और लास्ट में उनको सिलेबस ख़त्म करने का टाइम आ जाता है या उनका एक डेडलाइन आ जाती है तो वो लोग लास्ट में जल्दी जल्दी कवर करते हैं और वही बच्चे फंस जाते हैं बेचारे। तो बच्चे लोग ये चीज़ें अगर प्रॉपर हो जाता है तो बच्चों को बहुत सा जजमेंट आ जाता है। दूसरी बात है बच्चों के मेथड्स, और ट्रिक, कोई सम सॉल्व करने के ट्रिक्स से अगर वो बच्चा पढ़ता है तो उसको एग्जाम में सब याद आ जाता है। आइडिया से अगर इतने साल से मैंने काम किया हुआ है, 23 इयर्स से, हर हजारों बच्चों को सिखा हुआ है, तो इसमें मुझे जो ट्रिक्स डेवलप हुए हैं, अगर वो ट्रिक्स से अगर एग्जाम्पल पढ़ लेता है तो बच्चों को बहुत मजा आता है, बच्चा भूलता नहीं। मेथड्स याद रखने के भी आइडियाज है, एल्गोरिथम कैसे अप्लाई किया जाता है। जनरली हर चीज के लिए ऐसा होता नहीं कि हम एक दो एग्जाम्पल से हम लोग सारे ट्रिक्स बता देते हैं, हमें मल्टीपल ऑफ सम लेना पड़ता है। मतलब एक यूनिट पर हमें कम से कम थर्टी फोर्टी सम्स लेना पड़ता है, तब जाके बच्चे को आइडिया आती है और तब जाके बच्चों को मैथ्स अच्छा लगना शुरू हो जाता है। आखिर में ये जो engineeringmaths है ये अप्लाइड मैथ्स होता है। तो अप्लाई कैसे करना, फॉर्मुलिस कैसे अप्लाई करना, एल्गोरिथम कैसे अप्लाई करना, ये सब कुछ चीजें आइडियाज हम क्लास में बताते हैं। इसमें से बच्चों को मजा आता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है प्रैक्टिस। हर इंसान को, हर बच्चे को मालूम है प्रैक्टिस लगता है मैथ्स में, लेकिन ये प्रैक्टिस कॉलेज वाले ट्रेनर कर ही नहीं पाते। ऑलमोस्ट 90% ट्रेनर कर नहीं पाते। क्यों? उनको प्रेशर ही होता है टाइम खत्म होने के बाद में, बच्चों से बैठवाना, करवाना, जो सिखाया वो दूसरे दिन करके आने के लिए देखना, रिवाइज टॉपिक होने के बाद में 15 दिन के बाद में पूरा रिवाइज किया है कि ये देखना, ये सारी चीज़ें होती नहीं और बच्चों को सिंपल चीज़ें भी डिफिकल्ट बन जाती है और एग्जाम में याद नहीं आता। ये सारी चीज़ें अगर अच्छी तरह किया तो बच्चों को मैथ्स अच्छा लगता है, लेकिन कहाँ पर बच्चे मिस करते हैं ये मैंने आपको चीज़ें समझाई। ये जब काम करते हैं तो बच्चों को <clears throat> हम लोग ये चीज़ें सिखाते हैं वीडियोस में, रेगुलर बैच में, मेहनत कैसे किया जाता है। क्योंकि ये चीज़ें ऐसा नहीं कि हम लोग जब ऊपर देखिए, बच्चों से मेहनत करवाना पड़ता है, बच्चों को रेगुलर काम करना पड़ता है, कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हैं, टाइम मैनेजमेंट होता है और बच्चों को इस टाइम से हम मोटिवेट करते हैं ताकि उनको जिद डेवलप होता है और वो जस्ट पासिंग का नहीं सोचते हैं। जो लोग क्लास लगाते नहीं, 90% लोग पासिंग का सोचते हैं, लेकिन जो क्लास लगाते हैं 90% लोग ये स्कोरिंग का सोचते हैं, स्कोरिंग कैसे होगा, स्कोरिंग कैसे होगा। और वो चीज़, वो नेचर सेट करना, उनका माइंड सेट चेंज करना, ये हमारा मेन रोल होता है। और ये सारी चीज़ें हमने वीडियोस में दिया है, सारी चीज़ें वीडियोस में दिया है।